मित्रों, ये हमारा बाँस का जंगल। चारों तरफ़ आप देखिए, गौर से बाँस के जंगल दिखाई दे रहे हैं। गर्मी का सीज़न है। दोपहर के लगभग ढाई बजे हुए हैं। पानी प्रबंधन और किसानों को पौधे तक पानी पहुँचाने की व्यवस्था, इस संदर्भ में एक वीडियो आपको दे रहा हूँ। समझें कि पानी प्रबंधन कैसे करना है। आज वाटर लेवल की स्थिति ये है कि वाटर लेवल डाउन होते जा रहा है। एक समय आएगा जब अपनी धरती माता के अंदर में वाटर लेवल पूरी ख़त्म होते जाएँगी। इस तरह क्या है कि हम बोर तो लगा रहे हैं, पानी लेते जा रहे हैं, लेकिन पानी को वाटर लेवल अपग्रेड करने के लिए कोई किसान प्रयास नहीं कर रहा है। तो मैं उन किसानों को बोलूँगा जो ड्राई एरिया है या पानी वाला एरिया है तो पानी का प्रबंधन कैसे करें। आप अपनी ज़मीन में जितने में भी फ़सल लगाते हैं, लेकिन लगभग उसका दो परसेंट दो परसेंट ज़मीन में आप एक तालाब बनाइए और तालाब में बरसात का पानी स्टोरेज कीजिए और बाकी समय उस पानी को अपने पौधों तक, अपनी फ़सलों तक भेजिए। यह हमने एक तालाब बनाया है जो लगभग हमारे 40 एकड़ एरिया को पानी से सिंचित करता है। ये आप गौर से देखेंगे कि हमारी ज़मीन का डायरेक्शन ये आप देखेंगे, ये जितना भी जो बाँस का जंगल लगा हुआ है, ये टॉप एरिया में है, मतलब घाट की तरफ़ में बाँस का जंगल लगा हुआ है और दूसरी तरफ़ हमने ये तालाब बना रखा है। ये ये तालाब बना रखा है, ये तालाब बना रखा है हमने और तालाब में अभी इतनी भीषण गर्मी के दौरान में भी लगभग पंद्रह फीट पानी हमारे तालाब में है। पानी के प्रबंधन के साथ ही इसमें किसान क्या कर सकता है, तो रेनी सीजन आने मतलब जून माह के समय में किसान अपने तालाब में मछली का बीज को डाल ले और एक समय के बाद लगभग एक मछली के बीज को 800 ग्राम होने में आठ से नौ माह लगते हैं। तो इस तरह किसान तालाब में एक तो पानी का स्टोरेज कर ले, पानी सिंचाई कर ले और उस तालाब में मछली का बीज डाले तो जो बहुत हद तक मैं मानता हूँ यदि दो परसेंट में लगाएँ तो लगभग एक से डेढ़ लाख रुपए की मछली हम पर ईयर यहाँ से बेच दिया करते हैं। जो आपको दिखाऊंगा कि जो हमारे मछुआरे भैया लोग हैं, जो हमारे स्टाफ हैं, वो किस तरह तालाब से मछलियाँ निकाल रहे हैं।
भीषण गर्मी के दौरान में सब भैया लोग बैठे हुए हैं। मछली निकल रही है। मछली निकालने का आनंद आम के पेड़ के नीचे में रहे हैं। ये सब आप देख जो सब मछली निकाल मदद करते हैं। अब ये हम तालाब के करीब पहुँच चुके हैं। मछली किस तरह निकालते हैं वो हम आपको दिखाते हैं। तो हमारा खुद का तालाब है, एरिया आप देखिएगा। इन्होंने जाल डाल रही, मछली निकाल चुके हैं और कुछ स्टोरेज रखा हुआ है पानी के अंदर, कुछ मछलियों को कलेक्ट कर रखा हुआ है। भैया थोड़ी आप अपनी दिखाएँ। देखिए ये मछली निकाला है, लगभग कितना वजन की होगी भैया? चार पाँच की मछली होगी। ये कौन नस्ल है? रोहू। हमने यहाँ पर रोहू, कॉमन कार्प और कतला हुआ है। तीन वैरायटियों की मछली डाल रखी। तीन वैरायटी मछली लेयर काम करती है। पहले लेयर में चलती है, सेकेंड लेयर में चलती, तीसरी थर्ड लेयर नीचे कीचड़ को, मट्टी को, चारा को खाती है। इस तरह हम थ्री लेयर में पानी के अंदर काम करते हैं और लगभग इस एक एकड़ के से डेढ़ लाख रुपए की आमदनी ईयर हो जाती है। भैया थोड़ा सा आप अपनी पकड़ी। ये मछुआरे भैया ने मछली को जाल डालने के बाद निकाल कर कलेक्ट कर बोरियों के अंदर भरे हैं। इसके कारण क्या है और पानी में डाल के तालाब के अंदर आए हैं। थोड़ा सा और दिखाएं भैया। ये सब मछली से भरी हुई बोरियां हैं। इस तरह और भी बोरी के अंदर पड़ी हैं। बोरियों में भरने से ये है कि मछलियां गर्मी के खराब नहीं और ये सीधे मार्केट में जाएंगी और अच्छा मूल्य इन भैया लोगों को मिलेगा। ये देखिए सब ताज़ी मछलियां निकली हैं, बस एक घंटे में मार्केट पहुंचेंगी और आम मछली ज़्यादा महंगी पर ताज़ी होने के कारण इन लोगों को औसतन अधिक मिलेगा। ये देखिए मछलियाँ कलेक्ट की हुई जाल से निकलने के बाद ये सारी ही तालाब अंदर से पानी की बोरियों में कलेक्ट रखा हुआ है। उन्होंने दूसरी बोली इस तरह साइज देख लीजिए, लगभग एक कितने किलो वजन की?
हाँ पाँच किलो, साढ़े किलो के लगभग की जितनी लेकिन ये है कि यदि अपनी ज़मीन का यूटिलाइज बहुत अच्छे तरीके से करता है, पानी प्रबंधन करेगा, उससे मछलियों को उत्पादन एक बहुत बड़ा लाभ ले सकता है। केवल पानी प्रबंधन नहीं, आर्थिक लाभ होंगे और सारा जो स्टाफ से साल भर की तनख्वाह उन लोगों को मिल सकती है, जो और भी मैनेजमेंट। तो मैं हर किसान कहूँगा कि आपके पास जितनी ज़मीन है उसका ज़्यादा नहीं दो परसेंट तालाब बनाएँ। तालाब बनाने के बाद मछली पालन कर लें, फ्री की आमदनी, नो वेस्टेज, वाटर हार्वेस्ट के काम पानी के पौधे पहुँचे, मछलियाँ पलेंगी, पेट काम आएगी, बहुत से लोगों को रोजगार मिलते रहे और किसान की आय थोड़ी बढ़ सकती है।